Salman Khan की मूवी भाईजान की रिलीज डेट आई सामने। बॉलीवुड के भाईजान सलमान खान की काफ़ी ज़्यादा फैन फॉलोइंग है। वहीं सलमान खान की जब भी कोई मूवी रिलीज होती है, फैंस सिनेमा हॉल्स की तरफ दौड़े चले जाते ही हैं। और अभी भी सलमान खान की बकेट लिस्ट में काफ़ी सारी और काफ़ी बड़ी बड़ी मूवीज़ हैं जो कि फैंस आने वाले टाइम में देखने ही वाले हैं। और काफ़ी टाइम बाद अब सलमान खान हमें एक कॉमेडी मूवी में भी दिखने वाले हैं जो कि है भाईजान। भाईजान का पहले नाम kabhi eid kabhi diwali रखा गया था, लेकिन फिर इस नाम को लेकर कोई कॉन्ट्रोवर्सी ना हो, इसी वजह से मेकर्स ने इस मूवी का नाम चेंज कर दिया और अब इस मूवी को भाईजान के नाम से बुलाया जा रहा है। और अब फाइनली सलमान खान और bhaijaan movie के प्रोड्यूसर sajid nadiadwala ने मिलकर bhaijaan movie की एक रिलीज डेट फाइनलाइज कर ली है। Bhaijaan movie रिलीज होने जा रही है दिवाली 2022 के मौके पर। सलमान खान की मूवी प्रेम रतन धन पायो जो कि साल 2014 में दिवाली के मौके पर रिलीज की गई थी, उसके बाद अब जाके सलमान खान की कोई मूवी दिवाली के मौके पर रिलीज होने जा रही है, वरना सलमान खान अपनी मूवीज को ईद या फिर क्रिसमस के मौके पर ही रिलीज करते थे। Bhaijaan movie में सलमान खान के ऑपोजिट दिखने वाली हैं एक्ट्रेस pooja hegde भी और इस मूवी को डायरेक्ट करने जा रहे हैं फरहाद सामजी। सलमान खान इन दिनों अपनी मूवी टाइगर 3 की शूटिंग कर रहे हैं और न्यूज है कि नवंबर 2021 से मेकर्स bhaijaan movie की शूटिंग मुंबई में शुरू कर देंगे। फिलहाल फरहाद सामजी अपनी मूवी बच्चन पांडे की शूटिंग रैप अप करके भाईजान के प्री प्रोडक्शन पे काम स्टार्ट करेंगे।